कि नमस्कार अमेठी और सुल्तानपुर के यहां के लोग जब प्यार देते हैं तो जम करके देते हैं आज भी मैं वही इसने वही अनुराग वही अपनापन अनुभव कर रहा हूं और इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूं साथियों उत्तरपदेश में चुनाव के चार चरण पूरे हो चुके हैं चारो ही चरणों में लोगों ने एक जुट होकर बीजेपी को अपना आशिदवाद दिया है जो गोर परिवारवादी सोत्र है कि यूपी के लोग बट जाएंगे बिखर जाएंगे देश हित को भूल जाएंगे उत्तरपदेश के हितों को भूल जाएंगे अपने इलाकों के हितों को भूल जाएंगे उन सबके सारे गणीत उल्टे पड़ गए हैं उन्हें सच्चाई का पता दस मार्च को लग जाने वाला है भाई आर इसलिए इस बार उत्तरपदेश रंगों वाली होली दस मार्च को ही मनाना शुरू कर देगा अमेठी सुल्तानपुर के लोग तो जानते ही है कि परिवार वादियों की हमेशा से ही ये दिक्कत रही है ये लोग जमीन हकिकत से इतना दूर है इतने आसमान में है कि जमीन पर क्या चल रहा है इन्हें दिखाई नहीं देता है साथियों आज दसकों बात यूपी में ऐसा चुनाव हो रहा है जब कोई सरकार अपने किये विकास कारियों के आधार पर गरीबों के हीत में किये गए कारियों के आधार पर आज आपसे वोट मांग रहा है वर्षों बाद ऐसा हुआ है जब यूपी की सरकार सुद्री हुई कानून ववस्ता पर वोट मांग रहा है वर्षों के बाद ऐसा हुआ है जब यूपी में दंगे रुके है अपरादियों की हिम्मत पस्त हुई है वर्षों बाद ऐसा हुआ है जब मुख्यमंत्री अपने परिवार को आगे बढ़ाने ब्रश्टा चार का अरोप ऐसी किसी भी मुसीबत को इस तुनाव के मैदान में जेल नहीं रहा है और वर्षों बाद ऐसा हुआ है जब गरीब मध्यमंबर खुद आगे आकर कह रहा है आएगी तो एंडी ये ही आएगी तो एंडी ये ही आएंगे तो योगी ही भाई और बैनो जो ये परिवारबादी लोग होते हैं वो सत्ता में इसलिए आना चाहते हैं ताकि अपनी और अपने परिवार की ताकत बढ़ा सके और राजा महराजा की तरह आप पर राज कर सके हमें किसी ताकत के लिए सत्ता नहीं चाहिए नहीं हमारी ताकत कोई बहुवली या माफिया है हमारी ताकत उत्तर प्रदेश की जनता है उत्तर प्रदेश क्या गरीब है उत्तर प्रदेश की माताई बहने हैं वो आज देख रहा है कि कैसे बीते पांच सालों में भाजपा सरकार ने उसकी भलाई के लिए काम किया है वो जानता है कि हर सुख दुक्वे हैं हमारी सरकार उनके साथ खड़ी रही है वो जानता है कि सरकार की योजनाओं का लाब देने में हम कभी भी न जाती देखते हैं न मजबब देखते हैं हम सिरफ इमानदारी से जो भी गरीब है जो भी योजना का हकदार है उसकी आवशक्ता की पूर्ती का प्रयास करते हैं इसलिए आज यूपी के लोग भाजपा को दिल से इतना आशिवाद दे रहे हैं भाई और बहनों आज का दिन 24 फरवरी मेरे जिवन का विशेस दिन है क्योंकि आज ही पी एम किसान सम्मान नीदी को तीन साल पूरे हुए हैं जब 2019 में हमने योजना शुरू की थी तो कई लोग अप्पाएं फैला रहे थे ब्रह्म फैला रहे थे कि ये तो 2019 के चुनाओं के पहले मोदी लाया है एक बार चुना हो जाएगा फिर मोदी बन कर देगा और कुछ हमारे विरोधी लोग है ना वो तो दिन रात इसको चला भी रहे थे लेकिन भाईयो बहनो हम जो काम करते हैं सोच समझ करके करते हैं इमानदारी से करते हैं और लोगों की बढ़ाई के लिए करते हैं और आपने देखा चुनाव हो गया हम जीत भी गए लेकिन जो योजना शुरू की थी तिन साल से अनवरत इस योजना का पैसा सीधे किसानों के बैंक खातों में जा रहा है यहां अमेठी के किसानों को भी चार सो पचास करोर रुपिये साड़े चार सो करोर रुपिये से जादा इस योजना से सीधे मेरे किसानों के खाते में जमा हुए सुल्तानपुर के किसानों को भी चार सो तीस करोर रुपिये से जादा पी एम किसान योजना के मिले हैं यह योजना कितने ही किसानों का और खास करके मेरे चोटे किसान भाई बेनों का उनका यह संबल बनी है साथियों आज आपके बीच आया हूँ तो एक और बात भी बताना चाहता हूँ कि आज से बीच साल पहले चोबीस फरवरी की ही वो तारीक थी जब मैं पहली बार विधायक बना था पहली बार पहली बार जीवन में अचानक चुनाव के मैदान में आना पड़ा था और राजकोड के लोगों ने मुझे आशिरवाद दिये और सेवा का ये सिलसिला शुरू हुआ मैंने जीवन में कभी सोचा नहीं था कि कभी मैं चुनावी दंगल में जाओंगा चुनावी राजनीती में जाओंगा जिस रास्ते पर जाने का मैंने कभी सोचा तक नहीं था उस रास्ते पर चलने के शुरूवाद 24 फरवरी को हुई थी मैंने अपना पहला कदम बढ़ाया था जनता जनार्दन का सेवक बनकर उनके लिए काम करने का वो संकल्प हर दीन के साथ और शसक्त हुआ है यही सेवा भावना भारतिय जनता पार्टी की पहचान है और चुनावी दुनिया में आने के बाद जिस तरह यूपी ने मुझे अपना लिया मा गंगा ने मुझे पर जिस पकार से स्नेह वर्षा की आप लोगों ने मुझे गले लगाया इससे बड़ा जीवन में कोई सोभाग्य नहीं होता है आपका यसनेह आपका याशिदवाद मेरे जीवन की बहुत बड़ी पूझी है और पूझी के नाम पर आपका प्यार ही तो यही एक मेरी अमानत है भाई और बेनो आज यूपी में आपको ऐसे परिवार खोजना मुश्किल होगा जिसकी हमारी सरकार ने सेवा भाव से सहायता ना की हो सो साल के इस सबसे बड़े संकट में यह कोरोना की महामारी पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है पूरी मानव जाथ दुनिया के हर कोने में इस महामारी ने क्या से क्या कर दिया लेकिन हिंदुस्तान में भाजपास सरकार ने सबकी मदद का प्रयास अभीरत जारी रखा आज यूपी के सोला करोड से जादा लोगों को वेक्सिन की पहली डोज मुपतल लग चुकी है करीब करीब बारा करोड लोगों को दूसरी डोज भी मुपतल लग गई है भाईयों बैनों आप मुझे बताईए आपको वेक्सिन का टीका लग गया टीका लग गया सबको लग गया आपको कोई पैसा देना पड़ा एक रुपिया भी आपकी जेब से खर्दा करना पड़ा टीका लगवाने के लिए रिस्वत देनी पड़ी आपको कोई तकलिफ हुई भाईयों बैनों इतनी तेजी से वैक्सिनेशन हमारे देश में पहले कभी नहीं हुआ है इसी वैक्सिन ने कोरोना से लड़ने की ताकत हर एक नागरिक में बढ़ा दी है इसे के कारण आज दुकाने खुली हैं व्यापार खुला है स्कूल कॉलेज खुले हैं फैक्टरिया खुली है इन परिवारवादियों का वैक्सिन को लेकर जो रवया रहा है वो भी पूरे उत्तरप्रेश पूरे देश ने देखा है इन लोगों ने भारत में बनी वैक्सिन को बदनाम करने की बरपुर कोशिस की और यहां तक कह दिया आपको याद है ने यहां तक कह दिया यह बाजपा की वैक्सिन है यह तो बाजपा की वैक्सिन है और कुछ लोगों ने कहा यह तो बाजपा की वैक्सिन है हम नहीं लगाएंगे कोशिज यही थी उनका इरादा यही था कि लोग डर जाएं राजनिती का रंग लग जाएं और लोग वैक्सिन न लगवाएं करोणा का हमला होता रहे लोग मुसीबत में फस्ते रहें और मोधी बदनाम होता रहे योगी बदनाम होता रहे तबाही होती रहे भाईयों बहनो क्या ये सोच अच्छी है क्या किसी का बुरा सोचना है अच्छी बात है क्या क्या ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या इन्होंने गुना किया है क्या नहीं किया है ऐसे गुनाइगारों को आपका वोट मांगने का हग है क्या लेकिन इन लोगों की इज़्जद ही इतनी जमीन पर पहुँच गई है इनकी credibility इतनी खराब है कि खुद इनकी party के लोगों ने भी इनके कारकरताओं ने भी उनकी बात नहीं सुनी और vaccine लगवादी यह परिवारवादी बहकाते रहे लेकिन उनके कारकरताओं ने भी registration करवाया और उन्हें भी corona vaccine की डोज ले ली साथियों बारत ने जिस तरह दुनिया का सबसे बड़ा vaccination कारकम चलाया उस पर हर भारतिय को गर्व है पहले दिन से यह भ्यान नियमों के अनुसार चला discipline से चला कोई भगजर नहीं कोई black marketing नहीं कोई मेरा तेरा नहीं सब कुछ नियम से हुआ इतने बड़े देश में जब कोरोना के कारण मुसीबते सामने खड़ी हो फिर भी सारा काम discipline से चले यह हिंदुस्तान के लिए सरूंचा करने की घटना है भाईयों बहुत बड़ी बात हैं और आप खुद भी गवाँ हैं कि जब वैक्सिने के लिए शुरू हुआ जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो मोदी खुद दोड़कर सबसे पहले बैक्सिन लगवाने के लिए नहीं पहुचा है हमने पहले स्वास्त सेवाओं से जुड़े लोगों को सफाई कर्मचारियों को बुजुर्गों को गंबेर बिमारी से ग्रसीद लोगों को वैक्सिन लगवाने का मौका दिया ये परिवारवादी सरकार में होते तो सारी लाइने तोड़कर खुद सबसे पहले वैक्सिन लगवाते हैं आप यह भी देखिए मैंने भी वैक्सिन तब लगवाई जब नियम से मेरा नम्बर आया आप सबको मालू होगा अब मेरी माण सो साल की उमर्ण है उन्होंने भी लाइन नहीं थोड़ी उन्होंने भी जब उनका नम्मर आया नियम से तब बैक्सिल लगवाई इतना ही नहीं अभी बुष्टा डोच तीसरे डोच की चर्चा चल देगी है मेरी माने नहीं लगवाया क्योंकि उमर सो साल है लेकिन कोई और बिमारी नहीं होने की कारण उनका नमबर नहीं लगता है तो उन्होंने नहीं लगवाई कानुन नियमों का पालन प्रधान मंत्री भी करता है प्रधान मंत्री की सो साल की उमर की मा भी करती है यह परिवारबादी होते तो पहले खुद का वेक्सिनेशन होता है और सामान्य लोग पीछे रह जाते हैं साथियों यूपी के पंदरा करोड लाभारतियों को इस मुश्किल समय में मुप्त राशन का डबल बेनिफिट मिल रहा है यूपी के एक करोड पैसट लाख गरीब परिवारों को हमारी सरकार ने मुप्त गैस कनेक्शन दिया है यूपी के 34 लाख गरीब परिवारों को हमारी सरकार ने पक्का घर बना करके दिया है और यह जो घर मिल रहा है ने वो भी हमारा आग्रह है वो मकान का माली का नहाग उस परिवार की महिला के नाम पर हो महिलाओं को उसका हक मिले यूपी की लाखों बेहने बीते पांच साल में अपने घर की मालकिन हो गई है लखपती हो गई है साथियों बाजपा सरकार की स्वामित्व योजना की वज़त से आज यूपी के गावों में लाभार्तियों को एक बहुत बड़ा वर्ग जिनको लगातार उनके हक का चीजें सामने से उनके घर पे पहुंच रही है ये वो वर्ग है जिसको पहले की सरकारों के समय अपने घर अपनी जमीन पर कबजे की चिंता आए दिन सताती थी अब हम ऐसी व्यवस्ता कर रहे हैं कि कोई भूमापिया कभी आपका घर और आपकी जमीन को छूबी नहीं सकेगा ये व्यवस्ता हम कर रहे हैं हम आपके घर आपकी जमीन का पक्का कानूनी दस्तावेश टिकनोलोजी की मदद से तैयार करके आपको गरोनी दे रहे हैं पीएम स्वामित्वयोजना के ताथ यूपी के लाखों ग्रामिनों को गरोनी दे जा चुकी है और आगे भी काम चल रहा है माकी गावों में भी ड्रोन के माध्यम से ये काम ये आचार चहीता के कारान अपसर जना दूसरे कामों में इलेक्शन कमिशन की सेवा में है लेकिन जैसे ही चुनाव का काम पूरा होगा धना धन ये काम पिर से शुरू हो जाएगा बाई और भेनो आज अमेठी के लोगों के सामने सुल्तानपूर के लोगों के सामने मैं ऐसे दो विशों की भी चर्चा करूंगा जिसके हमारे देश के नागरिक हमारे उत्तरफुदेश के नागरिक हमारे सुल्तानपूर अमेठी के नागरिक इसके भुक्त भोगी रहे हैं परेशानिया जेली हैं ये विशा है और वो देश के सामने लोगतंत्र के सामने बहुत बड़ी चुनोती है और मैं चाहूंगा कि मेरे जो नवजवान है वो मेरी इस बात पर गौर करें उस पर जरूर ध्यान दें साथियों ये विशा है पहला वोट बैंक की पॉलिटिक्स और दूसरा परिवारवादी राजनिती जब मैं दो विशों की चर्चा करता हूं तो ये परिवारवादी लोग मुँपर ताले लगा देते हैं और उनके जो इको सिस्टिम है न है वो भी बात को उलट करके दूसरी दिशा में ले जाती है आप देखिएगा ये लोग कभी इसका जवाब नहीं देते क्योंकि इनके दिल में खोट है साथियों वोट बेंक की पॉलिटिक्स और परिवारवादी राजनीती दोनों ने देश का बहुत ज़्यादा नुक्सान किया है कि जब आप वोट बेंक की पॉलिटिक्स करते हैं किसी का तुष्टे करन करते हैं तो इसका सीधा मतलब यह होता है कि समाज के एक बड़े वर्ग से आप विकास का हक छीन रहें जब आप परिवारवादी राजनीती करते हैं तो इसका सीधा मतलब यह होता है कि आप किसी साधारण व्यक्ति से आगे बढ़ने का अधिकार छीन रहे हैं साथियों एक समय था जब इन नेताओं ने वोट बैंक पुलिटिक्स को तुष्टी करण को बढ़ावा दिया उसे खाथ पानी दिया आज वोट बैंक की इसी पुलिटिक्स ने तुष्टी करण की इसी राजनीती ने इन नेताओं को इन राजनीतिक दलों को अपना बंदक बना दिया है बंदक बना दिया अब वोट बैंक की पुलिटिक्स ही इन दलों की नेताओं की मजबूरी बन गई है इसलिए आज भी उनका हर फैसला इसी वोट बेंक की पॉलिटिस्ट के हिसाब से ही होता है यह फैसला अगर देश हित के खिलाब हो तो भी यह नेता उस फैसले को लेने में जराबी हिचकते नहीं है उनको देश की नहीं वोट बेंक की चिंता रहती है और इसलिए आप लोग देखते हैं कि लोग हमारी सेनाओं का अपमान करते हैं हमारे पुलिस फोर्सिस का अपमान करते हैं उनके मनोबल को तोड़ने की बाते करते हैं क्योंकि ऐसी बाते करने से उनकी वोट बेंग को खुशी होती है इसी सोच की वज़ा से ये लोग हमारे सम्मिधान की परवा नहीं करते देश की समयधानिक संसाओं पर सवाल खड़े करते हैं अभी आपने देखा है चप्पन यहां कड़ा छोटा नहीं है चप्पन मिर्दोष लोगों को कुछी मिनिटों में अलग अलग जगा पर बम धमाके करके चप्पन लोगों को मार दिया गया था सेंकडों लोगों को अपाहीच कर दिया था ऐसा भैंकर मानवता के खिलाप कृत्य करने वाले आतंकबादियों को अड़तिस आतंकबादियों को गुजराज की अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है अब मैं देख रहा हूं मैंने कहा कि अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है आप सब तालिया बजाने लग गए आपको अच्छा लगा की नहीं लगा न्याई मिला उससे आपको संदोज हुआ अग नहीं हुआ आपको न्याई में विश्वाथ है की नहीं है लेकिन आप देखिए मानवता के दुश्मनों को फांसी हो गई लेकिन बोट बेंक के डर से बोट बेंक खिसक जाएगी तो क्या होगा इन पार्टियों ने आदालत के फैसले का स्वागत करने की भी हिम्मत नहीं दिखाई उनके मुँपे ताले लग गए है भाईो जो लोग गुनेगार सित हो चुके हैं उनके लिए भी अगर रहम नजर रखते हैं क्या ऐसे लोगों को राजनीति में सत्ता में आने का हक है क्या ऐसे लोगों को बाहर करना चाहिए नहीं करना चाहिए भाईयो बेनो जहां तक दूसरी बात है परिवारवादी राजनीति की तो उससे भी देश का बहुत दुक्षान होता है परिवारवादी राजनीति में पार्टी का अध्यक्ष परिवार का होता है पार्टी के सभी महत्वपुर्पदों पर परिवार के लोगी जम करके बैटे होते हैं महत्वपुर्पदों पर दावेदारी भी उसी परिवार के सदस्यों की होती है पार्टी में कोई आंत्रिक लोगतंत्र नहीं होता पीता के बाद बेटा फिर बेटे के बाद बेटा या बेटी बहू उनी लोगों को पदपर रहने का हक मिल जाता है ये परिवारवादी पार्टिया यही पहले पक्का कर लेती है इन पार्टियों में जो परिवार को समर्पित होता है उसी को वहाँ कुछ अवसर मिलता है उनके लिए सम्मिदान सुप्रिम नहीं होता है परिवार का सुप्रिमों ही सुप्रिम होता है वहाँ वो खुद के लिए कुछ नहीं कर पाता देश के लिए कुछ नहीं कर पाता उसको तो सिर्फ और सिर्फ परिवार के हित में ही काम करना होता है ऐसी परिवारबादी पार्टियों में कार्यकर्ता के लिए पश्ट संदेश होता है मैनत आप करिए फल हम खाएंगे साथियों इन गोर परिवारबादियों ने सरकार चलाने का भी एक बहुत बड़ा फिक्स फॉर्मिला बना रखा है ये लोग अलग अलग जीलों से मंत्री मंत्री तो बना लेते हैं अपने वोट बेंक के हिसाब से मंत्री भी ले आते हैं लेकिन उन मंत्रियों के पास कोई अधिकार नहीं होता है वो क्या करते हैं अपने परिवार के लोग जो चुनाव जीत करके नहीं आये हैं जो समीदान की वेवस्ता में नहीं है उनको इलाके बाढ़ देते हैं बतीजों को कहते हैं ये दोई जिले तुमारे बांजे को कहते हैं ये दिजो जिले तुमारे बहन को कहते हैं एक जिला तुमारा और अपसरों को भी मालूम होता है जो मंत्री बनाए है वो तो नाम के है असली मंत्री तो परिवार में जिन को बनाया है सब कुछ उसी को यह सूपर मिनिस्टर मिनिस्टर के उपर सूपर मिनिस्टर वो परिवार का होता है फिर जो विभाग होते हैं खनन का काम बांजा देखेगा हेल्थ का काम बतीजा देखेगा विबाकों को भी परिवार के सुपर मिनिस्टर को बार दिया जाता है और इसलिए नीचे सरकारी तंत्र को भी मालूम होता है कोई काम बाम करने की जरूत नहीं है जनता का बला करने की जरूत नहीं है बस इस सुपर मिनिस्टर को समालो अपना सियार ठीक रहेगा इस तरह चुप चाप परिवार में बैटे बैटे लोग सरकार में सुपर मिनिस्टर के नाते सारा कप्जा करके बैठ जाते हैं चोरी छिपी से फाइल ये भी तब तक क्लियर नहीं होती है जब तक कि सूपर मिनिस्टर ने हान कहा हो यानि मंत्री कोई भी हो लेकिन परिवार का सदस्य ही उस मंत्रा लेके ओ चलाता है उसी के काम से बात आगे बनती है भाईयों बैनों क्या ये लोग तंत्र के लिए संविधान के लिए सामान ने मानवी की आवशक्ताओं की फूर्ति के लिए ये रास्ता उचीत है गया भाईयों बैनों और इस सब परिस्तिति में वहां के अधिकारियों को परिवार का सदस्य ही कंट्रोल करता है ट्रांसपर पोस्टिंग भी वह सुपर मिनिश्टर कहेगा तभी होगी जो समीधान के मरियादाओं के बाहर बैटा हुआ है भाईयों बैनों वही सुप्रि इसलिए परिवारबादी पार्टियां डगर डगर पर संबीधान का अप्पान करती है संबीधान को नकार देती है साथियों परिवारबादी पार्टियां अगर सबसे जादा नुकसान करती है तो वो है हमारी युवा प्रतिभा का युवा टेलेंट का जबकि आप देखेंगे बाजपा में आज कोई अद्धिक्ष है कल कोई और अद्धिक्ष बन जाता है आज कोई एक भूमी का निभा रहा है कल कोई और वही भूमी का निभा सकता है भाजपा पीता एंड संस की प्राइवेट पार्टी नहीं है और ना ही कभी हो सकती है भाजपा में कौन किस परिवार का है इसका कोई महत्व नहीं है हमारे हाँ कारेकरता का परिवार नहीं उसकी कर्मटता उसका समर्पन जनता के लिए सेवा करने का भाव उसी को हम ध्यान में रख करके हम पार्टी का विस्तार और विकास करते हैं और आप जनसंग के जमाने से इससे देख सकते हैं हमारे हाँ हमने इसी लोकतांत्रिक प्रंपरा को आज भी हम जीते हैं और आगे भी जिने का वादा करते हैं कि भाई योब और भार्तिय जनता पार्टी को जन्ब हुए करीब चार दसक हो गए इन चार दसक में आप देखिए हमारे हाँ पार्टी अद्ध्यक्षण सब्सक्राइब किसी परिवार के प्रभाव में हमारा अध्यक्ष नहीं बना है जबकि पीछले चार पॉल पाध दसकों में हमने कॉंगर्येस पार्टी में करीब करीब एक ही परिवार का अध्यक्ष देखा है साथियों आजाधी की लड़ाई के समाएं कॉंग्रेस में कम अधिक मात्रा में लोग तंत्र बचे हुए थे जब बड़े-बड़े स्टॉलवर्ड लीडर हुआ करते थे तब वहां अधिक बदले जाते थे वहां लोग तंत्र बचा हुआ था लेकिन कॉंग्रेस में आजाधी के बाद जो दिक्कत आना शुरू हुई जब एक ही परिवार ने पार्टी पर कब्जाश शुरू कर दिया कॉंग्रेस की देखा देखी पूरे देश में बहुत सारी पार्टियां यह कॉंग्रेस को देख करके शिख गई और पूरे लोग तंत्र को दिमक की तरह बहुत बड़ा नुक्षान कर दिया यहाँ यूपी में भी गोर परिवार वादियों ने कॉंग्रेस कल्चर को ही खुच दिये पुरा का पुरा उतार लिया है उसी रंग में रंग हैं बीते कई दसकों से कॉंग्रेस हो या समाजवादी पार्टी एक ही परिवार की मंदख बनी हुई है साथियों परिवार वादी पार्टियों का एक बहुत बड़ा नुक्षान ये भी है कि जब परिवार के लोग कोई गलती करते हैं है बुरा काम करते हैं व्रताचार करते हैं तो परीवार की एको willen ये उनको बचाने में काम में लग ये उनको कोई सुधारने के लिए बिए काम नहीं करता है उनको समाने का काम होता है आखिर जिन पर ब्रस्टाचार का अरोब लगा है वो भी परिवार के सदस्य होते हैं इसलिए कुछ कुछ नहीं कर सकता है और कारिवाई करनी है तो पारिवारी रिस्ते फैंसरों के आड़ी आ जाते हैं ब्रस्टाचार अगर परिवार का सदस्य कर रहा हो तो उसे चुप चाप स्विकार कर लिया जाता है उसके बाद यही ब्रस्टाचार उस पार्टी का उस सरकार का रोज मरा का ब्यावार बन जाता है इसे भी देश का बहुत नुक्षान होता है इसी ने उत्तर प्रदेश का भी दसकों तक बहुत नुक्षान किया है इसलिए यूपी के लोगों को वोट बैंक की पॉलिटिक्स करने वालों से परिवारबाद की राजनीती करने वालों से बहुत सतर करने के जरूरत है और मैंने नौजवान आपको जादा सतर करने की जरूरत है और अमेठी के लोग तो जानते ही हैं कि ये लोग किसी के नहीं होते हैं आपने जिने बर्सों तक सर आँखों पे बिठाया सम्मान दिया और जैसे ही आपने उनको बगाया तो उन्होंने केरल में जाकर आपकी ही पुद्धी को कोचने की शुरूबात कर दी आपकी समझ पर ही सवाल उठाने लगे भायों और बैनों विरोध और अवरोध जिनकी राजनीती हैं वो ये करते ही रहेंगे हम विकास की नीती उस पर तेज गती से चलते रहेंगे बीते पांच साल में अमेठी में ही पी एम आवास योजना के साथ हजार से ज़्यादा घर बना कर गरीबों को दिये गए हैं बीते पांच साल में अमेठी में करीब करीब दो लाग सोचाले जिसे हमारी उत्तर पुदेश की बेटियों ने इज्जतगर नाम दिया हैं दो लाग सोचाले बनवाए हैं यह हमारी सरकार है जिसने अमेठी में मेडिकल कॉलेज का निर्मान शुरू करवाया है यह हमारी सरकार है जिसने पुलिस लाइन सिकृत किया है गोरी गंज और जगदिशपुर में पुलिस फायर स्टेशन सिकृत किया है गोर परिवार वादियों ने यहां की राइफल फैक्टरी का क्या हाल बना रखा था ये भी अमेठी के लोग जानते हैं हमारी सरकार ने यह सुनिशित किया है कि अमेठी की फैक्टरी में बनी एक के दो सो तीन आदुनिक राइफल देश की सुरक्षा बढ़ाएगी पूरे अमेठी का नाम रोशन करेगी यह काम पहले भी हो सकते थे लेकिन परिवारबादियों के अपने स्वार्थ से फुर्सत मिलेगी तब ही तो आप लोगों के बारे में सोचेंगे साथियो योगी जी सरकार ने अमेठी और सुल्तान पूर को पुरवान चल एक्ष्प्रिस में से भी जूड़ा है आपका लखनव और दिल्ली का सफर भी आसान हो गया है यहां के किसानों और पसुपालों को का दूद फाल सब्जी तेजी से बड़े बाजारों तक पहुंचने का रास्ता बना है अब हम इसके इद्गित बहुत बड़ा अध्यों की गलियारा भी बनाने वाले हैं इससे रोजगार स्वारोजगार के अने को अफसर यहां खुलने वाले हैं साथियों यह जितनी भी योजनाव पर योजनाव पर डबल इंजिन की सरकार काम कर रही है वो तब ही पूरी हो सकती है जब यहां कानून का राज होगा उत्तर प्रदेश का कोई भी मत दाता यहां ऐसी सरकार नहीं चाहता जो यूपी के संकल्पों के सामने रोड़ा बन करके खड़ी हो जाए और आप ध्यान रखिए आज हमारी योजनाओं से गरीबों को जो लाब मिल रहा है यह गोर परिवारबादी उन योजनाओं को या तो अपने चाहतों की तहीं बंडर बाड़ करेंगे या तो उसको ताले लगा देंगे केंद्र की योजनाओं यूपी में लागू ना हो क्या ऐसे दिन आप उत्तर प्रुदेश में चाहते हैं डबल इंजीन सरकार का डबल बेनिफेट मिलते ही रहना चाहिए यह हमारा संकल्प है इसलिए आपको बारी संक्या में भाजपा के पक्ष में बोट डालना है अपना दल हमारा साती दल है निशाद पार्टी हमारा साती दल है उनके उमिद्वारों को भी जिताना है आप सब इतनी बड़ी तादाद में हमें आशिरवात देने आए मैं देख रहा हूँ दूर दूर तक लोग खड़े हैं मैं आपका बहुत पता अबारी हो मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की हारत सभी उम्वीद्वारों से मेरा अगरें आगे आजाएं और हमारे दोनों सांसद आगे आजाएं कि अ क्माम उस्त कि अ आट मारें आएं ग्लाने की वे तो बोलिए रचीफ नहीं के रहे हो एका भारत मेरें प्र। Krय कोिक प्रहें है कि आएपका खाल्यष दुरेग उूरें या草व security वे पैद्भेरी वें गोलिह